अक्शन! दुनिया में वो एक ही छोना ए एक मिनट मेश भई आपनी एस में से पैंट तो निकाल लो हाथ तो भई मैंने भी देख लिया बैड़ाज रवी कुमार का अनॉंसमेंट जिसको वाश आउट करने के लिए मुझे अनॉंसमेंट आ चुका है जिसकी पंच लाइन कर देगी तुमको दीवानी जिस संडास में तुम्हारे नाक के बाल जल जाते हैं उसी संडास में हम प्राणायाम करते हैं तेरे पिचवाडे में इतना गू नहीं है जितना रवी कुमार एक ट्रेलर में हग देता है अरे मेरी तरफ मत देखो बोल हमेश भाईया रहे हैं तो बाई लोग तयार हो जाओ एक आईसी मूवी के लिए जिसमें नहीं केवल वी एफेक्स डाले गए हैं बलकि किसी गेम से चुराबी लिए गए हैं वाई बाईया वाई तुम चला रहे हैं सन 1952 की गण और ये चला रहे है 252 की गण सही है ना तीन मिनट का अनाउंसमेंट ट्रेलर डाल दो और दो सीन चोरी के डाल दो किसी को पता थोड़ी न चलेगा किसी को पता नहीं चलेगा तो भाई लोग सब तयार हो जाओ क्योंकि ये स्टोरी है एक लेजेंडरी मैन की अरे एक मिनट ये म्यूजिक तो कही सुना सुना लग रहा है बे वो क्या है ना इमेश भाईया धुन चोरी करो केरेक्टर नहीं पोल खुल जाती है पर भाई लोगो डरना किसी को नहीं है क्योंकि पचास-पचास कोज दूर जब कोई हरामी अपनी हरामी गिरी दिखाता है तो उसके अंटर पंटर बोलते हैं सुधर जा नहीं तो रवी कुमार मूद देता है अरे एमेश भाईया वी एफेक्स चोरी कर लिए धुन भी चोरी कर लिए काई लोग तो अपने डाल देते पूरा अनॉंसमेंट देखके केवल एक ही फिलिंग आ रही है पर अब सब के लिए हिमेश सर की तरफ से एक सप्राइज है जो की है एक गाना क्या क्या उड़े अब तो मुझे सच में विश्वास हो गया के रौकी भाईया सही कहते है वैसे जलू भाईया एक चीज बताना तुमको आईसी कौन सी चही चीज याद जिससे तुमको क्रिकिट की याद आती हो ओ तो इसमें क्या है भाई अभी गिनवा देता हूं पहला जब कपिल देव पहली बार हमारे देश के लिए वर्ल्ड कप लाए थे और दूसरा जब सचिन तंदुलकर ने सो शतक लगाए थे तीसरा जब दोनी भाईया 2020 का वर्ल्ड कप लाए थे और चोता जब दादा ने टीशेट उतार के अंग्रेजो की वो जलाए थे और पांचवा जब व्यूबराज भाईया ने 6 गेनों पे 6 छक्के लगाए थे और चटा है 6 सर अरे अरे वो वाला 6 सर नहीं रे ये वाला 6 सर तो भाई लोग 6 सर एक ऐसी कहानी जो आपको वो पल याद दिला देगा जो आपने जिंदगी में एक बार जरूर जिये होंगे तो आप 6 सर को देख सकते हो Amazon मिनी टीवी पे तो चलो वीडियो में वापस आते हैं और सब लोग अपनी कुरसी की पेटी खोल लेना जो कि the biggest action entertainer of 2023 ले जाएगा तुमको दूसरी दुनिया में भाई मुझे बस यही समझ में नहीं आ रहा कि इतना धून रड़ा का हो कहां से रहा है कहीं पे हेलिकॉप्टर क्रेश हो रहे हैं कहीं पे टैंक ब्लास्ट कर रहा है अरे हिमेज भया सीरिया तो नहीं पहुँच गए क्योंकि हमको मालूम है और इतनी अच्छी एक्टिंग कर रहा है कि पीछे वाले पंटर का चेरा ब्लर करने के बाद भी उसकी हसी साफ दिखाई दे रही है हिमेज भया इसके तो 50 रुपे ओवर एक्टिंग के कटने चाहिए न ठीक है और सबसे ज़रूरी चीज क्योंकि अपकी बार होगा डबल मसाला डबल पावर क्योंकि हिमेज भया ने बांद लिया है अपना टावर अरे माना की मूवी का नाम बड़ा एज आब मेरा मतलब है बैड एज रवी कुमार है तो इसका मतलब ये नहीं है कि तुम गाड़ी का भी पिछवाड़ा उठा के सबको दिखाऊगे पर बाई लोग एक और सप्राइज है सारे फैंस के लिए जिसके विना हार मूवी अदूरी है और वो है ब्योटी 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 पस यही मेरे को समझ में नहीं आया कि जब इतनी सुन्दर सुन्दर लड़किया है इनन्होंने मूवी में रखी है तो हिमेज बहिया पूरे अनॉंसमेंट्रेलर में गैट वो क्यों कर रहे थे बाई लोग पूरे announcement trailer में यही हुआ है एक ही चीज़ को तीन बर दिखा के केवल वीडियो की length बढ़ाई गई है अब इस बंदुक वाले scene को देख लो एक ही चीज़ को तीन बर अलग-अलग angle से दिखाया गया है और इन सब के बीच में तीन बार तो हमें हिमेज भाईया का back यानि की पिछवाड़ा दिखाया गया है हिमेज भाईया अपना थोड़ा कम दिखा लेते अरे announcement ओडियन्स लोगों की तीन मिनट जिंदगी बढ़ जाती और एक चीज गौर करी आप लोगोंने कि पूरे announcement में हिमेज भाईया बस बंदूग चला रहे हैं लेकिन trigger किसी का भी नहीं दबा रहे हैं पता नहीं गोलियां चल कैसे रही है लेकिन एक चीज जरूर दबाईये इन्होंने अपने दातों से अपने होट बाईयों जब पूरा announcement देखके हमारा कुत्ता बन गया तो हम भी तो थोड़ा बहुत किसी को बना सकते हैं न तो बाईयों और लड़कियों हो जाओ तैयार क्योंकि आ गया है Megastar करके YouTube से डाउनलूट सस्ते VFX और सस्ते से action without hit mark करते कैसे हो यह सब अरे भाई होगा कैसे नहीं क्योंकि इस movie के director है हिमेश रेशमया, producer है हिमेश रेशमया, hero भी है हिमेश रेशमया, music भी हिमेश रेशमया और theater में से देखने भी जाएंगे तो सिर्फ हिमेश रेशमया और अब तो हमारे हिमेश भाईया डांस भी करने लग गए हैं और वो भी एक नंबर पहले तो सच में मुझे लगा कि ये मुवी कई अनुमलिक तो नहीं बना रहे हैं कि हर जगे आगी लगी पड़ी है मुवी का तो छोड़ो दिरे दिरे मुझे ये लग रहा था कि ये अनॉंस्मेंट खतम कब होगा और जैसे ही खतम होने वाला था तब ही ये आ गया अरे इमेज भाईया दिखाना क्या चाते हो इतना बुरा अनॉंस्मेंट करके सटका नहीं जा रहा या फिर इन धूम धड़ाकों के बीच में अपना धमा का दबाने की कोशिश कर रहे हो तो बाई लोग आज की वीडियो में इतना ही थोड़ा बहुत नया ट्राइ करा है कमेंट में जरूर बताना कैसा लगा अगर ऐसे ही कॉंटेंट और चाहते हो